तो hello my friends, hello everyone, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो ये देखिए मेरे पास कितना खूबसूरत zebra plant है और तकरीबन इसे यहाँ पर लगे हुए दो साल हो गए हैं। और ये देखिए, ये ये कितना खूबसूरत हो रहा है और ये देखिए कितना वुशी भी हो रहा है। वैसे तो ये प्लांट जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो सी वैरायटीज़ में आता है, तो मेरे पास अभी ये वैरायटी है इसकी। और ये देखिए, अगर हम अब हम इस पे बात करेंगे कि अगर हम बात करें इसकी propagation की, तो इसे प्रोपोगेट कैसे किया जाता है। तो इसे तकरीबन दो मेथड से प्रोपोगेट किया जाता है। एक तो एक ये खुद ब खुद खुद को प्रोपोगेट करता है और दूसरा हम इसे खुद से प्रोपोगेट कर सकते हैं, वो भी इसकी लीफ से। ये देखिए, यहाँ से अगर हम इसकी एक लीफ लें पूरी की पूरी, तो उसे हम सोइल में लगा दें तो वो प्रोपोगेट हो जाएगा। और अगर हम एक और बात करें कि ख़ुद से ये कैसे प्रोपोगेट होता है, ख़ुद से ये इस तरह से प्रोपोगेट होता है कि जब ये प्लांट मैच्योर हो जाता है, हाँ जी, जब पूरा ये मैच्योर हो जाता है प्लांट, तो तब ये जो से हैं अपने, बल्कि इसे प्रोपोगेट तीन तरीक़ों से भी किया जाता है। इसके एक तरीका नहीं है, दो नहीं, तीन तरीक़ों से इसे, तीन मेथडों से इसे प्रोपोगेट किया जाता है। एक तो मैंने बताया कि ये खुद ब खुद खुद को प्रोपोगेट करता है, और दूसरा इसे हम प्रोपोगेट कर सकते हैं इसकी लीफ से, और तीसरा इसके सीड से। जब ये पूरी तरह से मैच्योर हो जाता है प्लांट, तो फिर हम इसे प्रोपोगेट कर सकते हैं। अब वो आप पूछेंगे किस तरह से प्रोपोगेट कर सकते हैं खुद से, और ये खुद से इसको तीसरे मेथड से, वो जब ये पूरी तरह से मैच्योर हो जाता है तो इसके सेंटर में से एक जैसे कि स्टेम सी निकलती है, जिस तरह से एलोवेरा की निकलती है, यहाँ सेंटर में से एक स्टेम्प निकलती है। ये देखें, एक स्टेम्प निकलती है यहाँ से, तो उस पर आती है फ्लावरिंग। जब उस पर फ्लावरिंग होती है, फ्लावरिंग के साथ फिर उसमें बनते हैं सीड पॉट। सीड पॉट में से फिर इसके सीड जब जनरेशन होते हैं तो फिर ये प्रोपोगेट करता है ख़ुद को, यानी कि सीड्स के थ्रू भी और ख़ुद ब खुद जो ख़ुद को प्रोपोगेट करे। मतलब यहाँ से इसके पप्स निकलते हैं, छोटे छोटे बेबी पप्स, जैसे कि एलोवेरा के निकलते हैं। जैसे कि मेरे पास एक ये है, ये देखिए, तो यहाँ पर इसके पप्स ग्रो हो रहे हैं, ये छोटे छोटे, अगर आप देख सकें तो ये देखें, तो इस तरह से ही इसकी साइडों से भी पप्स ग्रो होते हैं और ये ख़ुद को प्रोपोगेट करता है। और बात करें इसकी रूट्स की तो इसकी रूट्स जो सी हैं वो इतनी गहरी नहीं होती, मतलब वो यहाँ ऊपर तक ही रहती हैं। पॉट में सिर्फ एक से दो, दो से तीन इंच ही यहाँ तक आती हैं, ज़्यादा नीचे नहीं जाती, डीप नहीं होती इसकी रूट्स। और इसे इतने ज़्यादा गहरे पॉट की ज़रूरत नहीं होती। हाँ, इसे ज़्यादा गोलाई वाले जो सा पॉट है उसकी ज़रूरत ही होती है, जैसे कि किसी बड़े पॉट की ज़रूरत होती है ऊपर से। तो क्योंकि ये ख़ुद को propagate करता है और फैलता चला जाता है और काफ़ी ज़्यादा इसके बेबी पप्स ग्रो होते हैं। और फिर ये zebra plant जो सा है बहुत ज़्यादा मदर, मदर प्लांट बन जाता है जिससे ये अपने बेबी प्रोड्यूस करता है। और अगर हम अब बात करें इसकी सनलाइट की, तो सनलाइट इसे इतनी भी नहीं ज़रूरत जैसे गर्मियों में, तो गर्मियों में तो इसे बिल्कुल भी नहीं पसंद जितनी ये बर्न करने वाली आजकल ये सनलाइट है, धूप है, बहुत ज़्यादा शदीद इस बार गर्मी पड़ रही है, तो इसे जो सी वो इतनी ज़्यादा वो सनलाइट नहीं पसंद। तो उससे क्या होता है, ये जो इसके ऊपर की ये देखें ये टिप्स हैं, ये बर्न होना शुरू हो जाती हैं, ये देखें ये जलना शुरू हो गई हैं। और उससे क्या होता है कि ये फिर स्लो स्लो स्लोली स्लोली ये पूरी लीफ जो सी है वो ख़राब होना शुरू हो जाती है। अगर आप इस पर ध्यान ना दें, अगर आपने इस पर ध्यान दिया देखा है तो आप इसे क्या करें, यहाँ से ये लीफ जो सी है वो कट कर दें। कट करेंगे तो क्या होगा कि ये बर्न होना जो सी है वो बंद हो जाएगी और आपकी पूरी लीफ जो सी है वो बच जाएगी। अब ये देखें ये यहाँ से बर्न होना स्टार्ट हुई हैं ये वाली, और ये कहाँ तक इसकी बर्निंग जो सी है वो चली गई है। तो अब ये देखें तो इसे तकरीबन सेमी शेडी एरिया में रखें। ये देखें मेरा ये चीकू का दरख्त है, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ये चीकू का दरख्त है, इसके नीचे मैंने अपने ये सारे जो से प्लांट्स हैं ये आप देख सकते हैं, ये सारे के सारे प्लांट जो से हैं मैंने इसके नीचे रखे हुए हैं। ये मैं आपको एक बार फिर से दिखाती हूँ। मेरे पॉट वाले प्लांट जो से हैं वो मैंने यहाँ पे ट्रीज़ जो से हैं उनके नीचे रखे हुए हैं। ये देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं। और ये देखिए तो इसी तरह इसे भी मैंने यहीं रखा हुआ है इनके साथ ही, ये सभी प्लांट्स के साथ। ये देखिए उससे क्या होता है कि ह्यूमिडिटी बनी रहती है और अच्छी ठंडी ठंडी सी हवा इन्हें लगती रहती है और धूप की जो सी तपश है उससे ये बचे रहते हैं। तो ये देखिए तो फर्टिलाइज़र की इससे कोई ज़रूरत नहीं होती। हाँ, साल में आप दो बार इसे फर्टिलाइज़ कर सकते हैं, वो भी ऑर्गेनिक जो घर में बनाओ। बाकी इसे कोई इतनी ज़्यादा केयर की भी नहीं ज़रूरत होती और आप इसे एज आ शो पीस मतलब रख सकते हैं अपने किचन में, किसी डाइनिंग पे। पर यह है कि कुछ देर आप इसे जहाँ पर थोड़ी सी रोशनी वगैरह आ रही हो, थोड़ी सी सेमी शेड एरिया हो, वहाँ पर भी आप रख दें तो। और इसे वाटरिंग की भी इतनी रिक्वायरमेंट नहीं होती। अगर इसकी वाटरिंग की बात करें तो इतनी ज़्यादा इसे वाटरिंग की रिक्वायरमेंट नहीं होती, क्योंकि ये ऑलरेडी सर्कुलेट प्लांट है और जैसे एलोवेरा में जेल होता है इसी तरह इसमें भी होता है। तो ये देखें, तो देख सकते हैं कि ये कितना खूबसूरत प्लांट ग्रो हो रहा है। और ये देखें, तो इस तरह से हाँ, अब ये जो सी लीव्स बर्न हो गई हैं, इन्हें ये देखें यहाँ से कट कर देंगे सीज़र की मदद से, तो ये बर्न होना बंद हो जाएगा और प्लांट जो सा है वो बच जाएगा। और ये देखें, ये खुद को खुद ब खुद यहाँ पे भी इसके ढेरों पब ग्रो हो रहे हैं नीचे से। तो जब आपका प्लांट आप कोई छोटा पब लगाएं तो जब वो ग्रो होता है इस तरह से थोड़ा मैच्योर होता है तो तब वो अपने पब्स ग्रो करता है, और जब ये पूरी तरह मैच्योर हो जाता है तब वो अपने सीड्स देता है। और सीडलिंग के बाद ही आप इसे यानी कि सीडलिंग कर सकते हैं। जब इस पर सीड्स आ आ जाएं तो तभी आप इसे यानी कि सीड्स लगा सकते हैं। अच्छी तरह मैच्योर हो जाए तो ही इसे सीड्स ले सकते हैं। तो अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके पूछें, मैं आपको ज़रूर जवाब दूंगी। अगर किसी टॉपिक पे वीडियो बनाने वाली होगी तो मैं आपको वीडियो बनाकर भी दिखाऊंगी और आपके लिए वीडियो बना दूंगी। और आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और अच्छे अच्छे कमेंट करते रहिए। इसी तरह हमारी हौसला अफजाई होती रहेगी और मैं आपके लिए इस तरह ही नई नई अच्छी अच्छी वीडियोस लाती रहूँगी। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।